भारतीय cricket टीम के पूर्व कप्तान bishan singh bedi ने सोमवार को कहा कि महेंद्र सिंह dhoni भारतीय टीम के आधे कप्तान हैं। उन्होंने कहा कि उनकी गैर मौजूदगी में कप्तान विराट कोहली australia के खिलाफ चौथे वनडे में असहज नजर आ रहे थे। पूर्व कप्तान dhoni को अंतिम दो वनडे के लिए आराम दिया गया है। चौथे मैच में भारत की हार के बाद सीरीज अब दो दो से बराबर है और बुधवार को निर्णायक मैच खेला जाएगा। पूर्व स्पिनर बेदी ने न्यूज एजेंसी पीटीआई से कहा कि मैं टिप्पणी करने वाला कौन होता हूं, लेकिन हम सभी हैरान थे कि dhoni को आराम क्यों दिया गया है और कल विकेट के पीछे बल्लेबाजी और फील्डिंग में उनकी कमी खली। बेदी ने कहा कि वो एक तरह से आधा कप्तान है। उन्होंने कहा, dhoni अब युवा नहीं है और वह पहले जैसा फुर्तीला भी नहीं है, लेकिन टीम को उनकी जरूरत है। दिग्गज क्रिकेटर ने कहा कि dhoni की मौजूदगी से टीम शांत भाव से खेलती है, कप्तान को भी उनकी जरूरत महसूस होती है और उनके बिना वह असहज हो जाते हैं। पूर्व क्रिकेटर बेदी ने विश्व कप से पहले ipl को भी समस्या बताया है। उन्होंने कहा कि मैं निजी तौर पर चाहता हूं कि वे वर्तमान में जिए। विश्व कप में अब भी ढाई महीने का वक्त है, केवल अपना खेल खेलो। विश्व कप के लिए हम पिछले डेढ़ साल से प्रयोग कर रहे हैं और मैं इससे कतई खुश नहीं हूं। बेदी ने इसके साथ ही कहा कि 23 मार्च से शुरू होने वाली ipl विश्व कप से पहले टीम के लिए गंभीर समस्या पैदा कर सकती है। उन्होंने कहा, इसमें कोई भी ipl के दौरान खिलाड़ी चोटिल हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि आप ऐसी उम्मीद नहीं कर सकते हैं कि खिलाड़ी फ्रेंचाइजी की तरफ से खेलते हुए अपना सौ फीसदी ना दें। बता दें कि australia के खिलाफ सीरीज के आखिरी दो मैचों के लिए dhoni को आराम देने का फैसला किया गया था। उनकी गैर मौजूदगी में विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत को कीपिंग का मौका दिया गया। australia को तीन सौ अट्ठावन रनों का लक्ष्य देने के बाद भी भारत को चार विकेटों से हार का सामना करना पड़ा था। बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए अलाइव 24 न्यूज।
देश और दुनिया की सबसे पहले खबर पाने के लिए हमारे अलाइव 24 न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें।